जय हिंद मित्रों। तो आज हम अपनी उत्तराखंड सीरीज़ का लेक्चर टू पढ़ने जा रहे हैं और लेक्चर टू हमारे पास हम पढ़ने हैं, पढ़ रहे हैं उत्तरकाशी के बारे में। आइए जानते हैं उत्तरकाशी के बारे में उसकी ज्योग्राफी क्या है, क्योंकि हम सबसे पहले उत्तराखंड सीरीज़ में प्रत्येक ज़िले की ज्योग्राफी के बारे में जानेंगे, है ना। तो सबसे पहले उत्तरकाशी की बात करेंगे तो उत्तरकाशी का जो क्षेत्रफल है ना, ये पूरा ये क्षेत्रफल है हमारे पास आठ हज़ार सोलह वर्ग किलोमीटर, ठीक है, बिना किसी नौटंकी किए हुए सीधा पढ़ो, कितना है आठ हज़ार सोलह वर्ग किलोमीटर, याद आपको रखना है, है ना। मेरे को तो थोड़ा बहुत याद है, थोड़ा बहुत क्या तभी तो पढ़ा रहा हूँ जब याद है, है ना। तो आठ हज़ार सोलह वर्ग किलोमीटर इसकी क्या है, क्षेत्रफल है इसका। ये उत्तराखंड का दूसरा सबसे बड़ा जिला है। पहला उत्तराखंड का सबसे बड़ा जिला कौन सा था? चमोली, जिसका आठ हज़ार तीस वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल है, है ना। तो आठ हज़ार सोलह वर्ग किलोमीटर इसका क्षेत्रफल है। और इसका जो जनसंख्या घनत्व है ना, अगर घनत्व की बात करें तो घनत्व है इसका इकतालीस व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर में बसे हैं, ठीक है ना, प्रत्येक प्रति वर्ग किलोमीटर में बसे हुए हैं। इकतालीस, फोर्टी वन पर्सन, फोर्टी वन व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर में बसे हुए हैं। इंपॉर्टेंट डेटा है। क्यों इंपॉर्टेंट है ये? ये इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि भाई उत्तराखंड में सबसे कम घनत्व वाला, सबसे कम जनसंख्या घनत्व वाला जिला यही है। ओके, इसका जो जनसंख्या घनत्व है कितना है? इकतालीस व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर, ध्यान दीजिएगा प्रति वर्ग किलोमीटर, है ना। और अगर हम इसकी साक्षरता की बात करें, साक्षरता में हम देखते हैं अगर पुरुषों की बात करें तो पुरुषों में हमारे पास है 88.79% है ना, काफ़ी है 88.79%। तो नई जनरेशन के तो सब पढ़े लिखे हैं भाई, कुछ ना कुछ साक्षर तो आई, परंतु ये इसमें कुछ पुराने लोग भी हैं तो इस वजह से वो 88.79% है पुरुष में। और महिला साक्षरता की अगर हम बात करें तो महिला साक्षरता हमारे पास 62.35%, ठीक है। इसका पुराना नाम जो है किसका? उत्तरकाशी का। उत्तरकाशी का पुराना नाम है भाई बाड़ाहाट। मान लीजिए ये उत्तरकाशी, ठीक है, यहाँ पर उत्तरकाशी है, तो उत्तरकाशी का पुराना नाम क्या है? बाड़ाहाट, ठीक है। बाड़ाहाट को वर्तमान में क्या बोलते हैं? उत्तरकाशी बोलते हैं। बाड़ाहाट क्यों बोलते हैं? देखो हाट का मतलब क्या होता है? बाजार, है ना। तो बाड़ाहाट यानी यहाँ पर एक बहुत बड़ा क्या था? बाजार था, है ना। बहुत बड़ा बाजार किसका था? एक्चुअली होता क्या था कि उत्तरकाशी में एक माघ मेला लगता है, है ना।
वो माघ मेले क्यों लगता है? वो इसलिए, वो मेन उसका मकसद था कि यहाँ पर बाज़ारों, मतलब यहाँ पर बाज़ार लगता था जहाँ पर क्रय विक्रय होता था। तो पहले के ज़माने में क्या होता था कि जो बाड़ाहाट है यानी उत्तरकाशी का व्यापार जो है तिब्बती लोगों से होता था, क्योंकि इसके आगे क्या है, तिब्बती क्षेत्र है, मतलब यहाँ क्या है ऊपर तिब्बत है, है ना, ऊपर क्या है तिब्बत है। तो तिब्बती क्षेत्रों से उत्तरकाशी का व्यापार होता था। और यहाँ पर इस मेले में क्या होता था कि जो तिब्बत के लोग होते थे वो घोड़े खच्चरों पर क्या करते थे, जड़ी बूटी लाते थे, हींग लाते थे, है ना, इस तरह की चीज़ें इनके पास होती थी, ऊन लाते थे क्योंकि भेड़ पालन करते थे, है ना, इन चीज़ों को लाते थे। और साथ में क्या ले जाते थे उत्तरकाशी से, ये उत्तरकाशी से यहाँ पर गेहूँ हो गया, चावल हो गया, कुट्टू का आटा हो गया, ठीक है, जौ का आटा हो गया, मतलब वगैरह वगैरह, है ना, कोदा झंगोरा जो भी हमारे पास होता था, तो उस सबको ये ले जाते थे, यहाँ पे व्यापार होता था यहाँ पे। तो बाड़ाहाट इसका प्राचीन नाम है। और राहुल सांकृत्यायन ने अपनी किताब में लिखा हुआ है कि पुराना नाम इसका बाड़ाहाट ही है, लेकिन नया नाम उत्तरकाशी इसलिए पड़ा क्योंकि जो गढ़वाली पंडा थे, गढ़वाली पंडे थे, उन्होंने क्या किया, वो चाहते थे कि वो उत्तर इस बाड़ाहाट को क्या बनाए, एक सौम्य काशी बनाए, है ना, इसका सेकंड नाम सौम्य काशी भी है, मतलब वो काशी बनाना चाहते थे, जैसे वाराणसी है ना, बनारस है काशी, वैसे वो इसको भी काशी बनाना चाहते, पवित्र स्थान बनाना चाहते। तो इनका बहुत बड़ा रोल है इसमें, ठीक है ना, गढ़वाली पंडों का। तो ये मैं नहीं कह रहा हूँ, ये राहुल सांकृत्यायन ने अपनी पुस्तक में लिखा हुआ है और उस वजह से इसका नाम जो है उत्तरकाशी पड़ा। वैसे है इसका नाम क्या है, बाड़ाहाट है। हाट मतलब बाजार, यहाँ पर बाजार लगता था पहले, ठीक है। अगर हम नेशनल हाईवे की बात करें, ध्यान दीजिएगा भाई, नेशनल हाईवे। अच्छा, स्थापना कब हुई उत्तरकाशी की? 1960 में, 24 फरवरी 1960 है, है ना, ये उत्तरकाशी की स्थापना हुई है। ओके, पहले क्या ये था, टिहरी राज्य में, मतलब टिहरी राज्य में इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि वो एक जो है, उससे पहले जो है राजा के अधीन एक क्या था, राज्य ही था, है ना, गढ़वाल राज्य था वो। तो <clears throat> इसलिए ये अलग हुआ 1960 में, किससे, टिहरी रियासत से, यानी रियासत एक राज्य था, है ना। अगर एनएच की बात करें, ध्यान दीजिएगा भाई, यहाँ पर जो एनएच जा रहा है, ये एनएच जो है जो आपके पास ऋषिकेश से आ रहा है, है ना, N H thirty four, N H thirty four ये सीधे जा रहा है आपके पास गंगोत्री। ध्यान दीजिएगा, पहले इस एन एच का नाम था 94, क्या था नाम था इसका पुराना नाम 94। तो 94 कैसे जाता था, 94 यहाँ से ऐसे में जाता था सीधे यहाँ, और 94 के बाद ये 108 हो जाता था। कौन सा, जो अब एन एच क्या है, जो एन एच क्या है अब 34 है, ये पूरा एन एच क्या है 34 है। तो एन एच पहले क्या था, ये 108 था, है ना, मतलब कहाँ से, यहाँ से तो 94 था, और 94 से ये तो यमुनोत्री जा रहा था 94, लेकिन उसकी जो धरासू बैंड से जो ब्रांच जा रही थी आगे, उसको हम एक सौ एन एच एक सौ आठ कहते थे। लेकिन अब राष्ट्रीय राजमार्गों का क्या हो गया यहाँ पर, पुनर्विन्यास हो गया, पुनर्नामकरण हो गया, तो वो हो गया आपके पास एन एस थर्टी फोर, कौन सा एन एस नाइन्टी फोर, और N S thirty four Dharasu band से जो यहाँ पर क्या है, धरासू बैंड है, है ना, इस धरासू बैंड से क्या है एन एच वन थर्टी फोर कहाँ जा रहा है, यमुनोत्री जा रहा है। अब देखो यहाँ पर क्या है, बड़कोट है, ठीक, इस बड़कोट से क्या है एन एच फाइव जीरो सेवन पाँच सौ सात जो कि देहरादून के हरबटपुर से आ रहा है एन एच सेवन से, यहाँ पर क्या है N H seven, N H seven से क्या जुड़ रहा है एन एच फाइव जीरो सेवन पाँच सौ सात, और पाँच सौ सात कहाँ पहुँच रहा है, बड़कोट पहुँच रहा है, और ठीक है, और किससे मिल रहा है एन एस वन थर्टी फोर से। तो तीन तो एन एस समझ लीजिए इसके अंदर, कहाँ, उत्तरकाशी के अंदर, एक एन एस थर्टी फोर है, एक वन थर्टी फोर है और एक फाइव जीरो सेवन है। तो फाइव जीरो सेवन देख लीजिए भाई, बड़कोट से सीधे जाता हुआ सीधे देहरादून जाएगा, है विकास नगर वाला, ठीक है। और दूसरा है हमारे पास एन एस थर्टी फोर है ना, और एन एस थर्टी फोर के बाद क्या है हमारे पास एन एस वन थर्टी फोर। तो तीन आप नेशनल हाईवे को समझ लीजिए, ओके। दूसरा हमारे पास सबसे पहले हम बात करते हैं इसके अलावा उत्तराखंड के, सॉरी उत्तरकाशी के प्रमुख धार्मिक स्थल। सबसे पहले है गंगोत्री। अगर हम गंगोत्री की बात करें तो गंगोत्री में किस चीज़ का मंदिर है? गंगोत्री में माँ गंगा का मंदिर है, माँ अन्नपूर्णा का मंदिर है, माँ पार्वती का मंदिर है, है ना। तो इनका मंदिर गंगोत्री में है। इसके अलावा गंगोत्री में जो गंगोत्री मंदिर का जो निर्माण है वो अठारहवीं सदी में किसने किया था? अमर सिंह ने किया था, अमर सिंह थापा, इसने गंगोत्री मंदिर का निर्माण कराया था। किसने कराया था? अगर आपसे पूछा जाएगा किसने कराया था तो पूछ आएगा आंसर अमर सिंह माधव सिंह ने 1935 में। कौन थे? जयपुर के जो महाराजा थे माधव सिंह, इन्होंने जो है इनका पुनरुद्धार किया था इसका, ओके, मतलब इसको जो है फिर से नया निर्माण कराया था इसका। तो 1935 में माधव सिंह ने, जो जयपुर के राजा थे, उन्होंने इसका पुनरुद्धार कराया था। अमर सिंह थापा ने इसका निर्माण कराया था अठारहवीं सदी में, है ना। और दूसरी बात, महत्वपूर्ण बात ये है कि गंगोत्री जो है बहुत ही पवित्र स्थल है, है ना, क्योंकि इसके आगे क्या है, गौमुख है, है ना, और गौमुख से क्या है, गंगा नदी निकल रही है, है ना। बहुत ही पवित्र स्थल है ये। भारतीय जो संस्कृति के लोग हैं, जो इंडियन कल्चर को फॉलो करते हैं, हिंदू धर्म के जो लोग हैं, सनातन धर्म के जो लोग हैं, उनके लिए गंगोत्री बहुत प्रमुख धार्मिक स्थल है, ओके। फिर दूसरा धार्मिक स्थल आ जाते हैं यमुनोत्री में। अच्छा, गंगोत्री का जो कपाट है ना, वो हमेशा अक्षय तृतीया को खोलते हैं। कब खोलते हैं? अक्षय तृतीया को, हैं। और यमुनोत्री के कपाट कब खुलते हैं? बैसाख में खुलते हैं, शुक्ल पक्ष में खुलते हैं, तृतीया प्रविष्टि को खोलते हैं, है ना। तो यमुनोत्री हो गया। अब यमुनोत्री में हमारे पास और क्या जानने लायक है? यमुनोत्री में माँ यमुना का क्या है, आ, मंदिर है, है ना। गंगोत्री में जैसे माँ गंगा का है वैसे यहाँ पर क्या है, यमुना है। अगर सर्दियों की बात करें, जैसे मैं यहाँ पर बात कर रहा था गंगोत्री में, गंगोत्री में जब कपाट खुल जाते हैं अक्षय तृतीया को, तो माता का जो दरबार है या माता जो है वो यहाँ विराजमान होती है। कहाँ पर? गंगोत्री में। उससे पहले जब शरद ऋतु आती है तो यहाँ पर यहाँ पर एक गांव है जिस शीतकालीन प्रवास है, क्योंकि ग्रीष्मकालीन प्रवास है अक्षय तृतीया के बाद जो कपाट खोलते हैं तो गंगोत्री में माँ दर्शन माँ दर्शन देती है। उसके बाद जो है यहाँ पर एक मुखबा गांव है, है ना। यहाँ पर मतलब ऑन रोड आपको धराली पड़ेगा, धराली के सामने दो किलोमीटर लगभग ऊपर जो है मुखबा में जो है माँ गंगा का शीतकालीन प्रवास होता है। तो उम्मीद है ये जानकारी आपको इम्पोर्टेंट लगी होगी, क्योंकि ये पेपर में आता है भाई कि माँ का गंगा का शीतकालीन प्रवास कहाँ है। इसी तरह यमुनोत्री में जो है, जो माँ यमुना है उसका शीतकालीन प्रवास है वो थोड़ा नीचे यहाँ पर एक खरसाली गांव है, तो खरसाली गांव में यमुना का प्रवास माना जाता है, या माना क्या जाता है भाई, सीधी और साफ बात है, है ना। यहाँ पर यमुनोत्री हिम ग्लेशियर, हिम हिमनद है या ग्लेशियर है, है ना। तो यमुनोत्री में जो यमुना निकलती है, यमुना को आ, क्या कहा जाता है? सूर्य की पुत्री, है ना। सूर्य की पुत्री मतलब सूर्य का पुत्र कौन था? शनि माना जाता है ना। तो शनि और यम, तो शनि और यम की जो माँ गंगा है वो क्या बहन गई? बहन, है ना। तो इनकी बहन मानी जाती है और कृष्ण की पटरानी मानी जाती है, है ना। तो ये पौराणिक इतिहास है जिसमें यमुना को क्या माना जाता है? सूर्य पुत्री माना जाता है, यम और शनि की बहन माना जाता है। यमुनोत्री मंदिर का जो अगर प्रताप शाह ने किया था, किसने किया था? 1919 में प्रताप शाह ने किया था। और फिर 19वीं शताब्दी में ही इसका पुनरुद्धार किया था जो महारानी गुलेरिया, जो जयपुर की महारानी थी, महारानी गुलेरिया द्वारा इसका क्या किया गया, पुनरुद्धार किया गया उन्नीसवीं शताब्दी में। तो ये यमुनोत्री या यमुना के संबंध में या यमुनोत्री मंदिर के संबंध में कुछ महत्वपूर्ण तथ्य हैं। हम धार्मिक स्थलों की बातें कर रहे हैं, ध्यान दीजिएगा। इसके बाद आते हैं विश्वनाथ मंदिर। तो भाई विश्वनाथ मंदिर तो बिल्कुल उत्तरकाशी में है। आप विश्वनाथ मंदिर भरेंगे अगर मैप में तो कहाँ भरेंगे? बिल्कुल यहाँ पर, है ना, कहाँ पर? बाड़ाहाट, यानी यहाँ पर मंदिर भरेंगे विश्वनाथ मंदिर। तो विश्वनाथ मंदिर है ना, विश्वनाथ मंदिर को कहा जाता है पौराणिक इतिहास के अनुसार विश्वनाथ मंदिर का जो निर्माण कराया था वो भगवान परशुराम ने खुद कराया था। हालांकि इसका जो पुनरुद्धार किया गया वो अठारह सौ सत्तावन में, जो कि गढ़वाल नरेश सुदर्शन शाह थे, उनकी पत्नी महारानी खनेती या कहीं कहीं उनको कांति लिखा जाता है, महारानी कांति द्वारा इसका पुनरुद्धार किया गया था या पुनर्निर्माण किया गया था। कब किया गया था? अठारह सौ सत्तावन में, है ना। सुदर्शन जो महाराजा थे टिहरी रियासत के, उनका जो कार्यकाल है वो अठारह सौ पंद्रह से अठारह सौ उनसठ तक है। तो अठारह सौ सत्तावन में जो अठारह सौ सत्तावन में जो पुनरुद्धार है वो किसका किया गया? सॉरी, किसका किया गया? विश्वनाथ मंदिर का किया गया, है ना। किसका किया गया? विश्वनाथ मंदिर, नाथ लिखना भूल गया मैं, विश्वनाथ मंदिर का किया गया। तो विश्वनाथ मंदिर जो है इसका भी बहुत बड़ा पौराणिक इतिहास है। आप पौराणिक इतिहास तो आप थोड़ा बहुत पढ़ लेना गूगल करके, है ना, क्या कहानी है क्या नहीं है, है ना। तो कुल मिला के बात ये कही जाती है कि जो बनारस में जो काशी है वही काशी यहाँ पर है, ठीक है ना, वही भगवान यहाँ पर है, विश्वनाथ मंदिर। विश्वनाथ में जो विश्वनाथ भगवान शिव हैं यहाँ पर विराजमान है। कलयुग में कहा जाता है कि कलयुग में भगवान जो शिव हैं उन्होंने स्वयं यह स्थान निर्धारण किया था उत्तरकाशी में। ओके, मंदिर की बात करते हैं तो महासु मंदिर, भाई अगर मैं यहाँ से बात करूँ तो महासु मंदिर यहाँ पर है, महासु देवता। ये देहरादून और उत्तरकाशी की बाउंड्री पर महासु देवता का मंदिर है और इन्हीं ये दोनों क्षेत्र महासु देवता के अधीन आते हैं, है ना। महासु देवता मंदिर में भाद्रपद यानी भाद्रपद मास के अमावस्या को यहाँ पर तीन दिन का मेला लगता है यहाँ पर। तो ये भी प्रमुख धार्मिक स्थल है उत्तराखंड का। ओके, इसके अलावा शक्ति मंदिर भी है। अब यहाँ पर आप जाएंगे कहाँ पर? विश्वनाथ मंदिर में। तो विश्वनाथ मंदिर के जस्ट बगल में क्या है? शक्ति मंदिर है, है ना। तो शक्ति मंदिर जो है यहाँ पर एक त्रिशूल है जिसकी लंबाई जो है छः मीटर ऊंची मानी जाती है। वह बहुत बड़ा त्रिशूल पौराणिक काल से ही वहाँ पर माना जाता है, है ना। फिर यहाँ पर बाड़ाहाट में दूसरा है परशुराम मंदिर, है ना। यहाँ पर भी त्रिशूल बहुत प्राचीन काल से ही यहाँ पर स्थित है। कहाँ पर? यहाँ पर ही बाड़ाहाट में। एक और क्या मंदिर है यहाँ पे? परशु राम आएगा। परशुराम मंदिर कहाँ है? तो कहाँ है? उत्तरकाशी में है भाई, है ना। भगवान परशुराम ने खुद काशी विश्वनाथ उत्तरकाशी मंदिर का निर्माण कराया था। ये पौराणिक काल के इतिहास के अनुसार कहा जाता है। हालांकि पुनरुद्धार जो है किसने कराया, ये महारानी खनैती द्वारा किया गया या महारानी कांति द्वारा किया गया, जो कि सुदर्शन शाह की पत्नी थी अठारह सौ सत्तावन में। ओके, अब आ जाते हैं पर्यटन स्थलों के बारे में। ये तो धार्मिक स्थल थे, प्रमुख धार्मिक स्थल। अब आ जाते हैं पर्यटन स्थलों के बारे में। तो पर्यटन स्थल आप मैप में भरेंगे तो सबसे पहले हम बात करते हैं हनुमान चट्टी की। तो भाई यहाँ पर है हनुमान, यहाँ पर भर देता हूँ मैं हनुमान चट्टी, ठीक है, यमुनोत्री से पहले क्या है हनुमान चट्टी। हनुमान चट्टी यमुनोत्री से तेरह किलोमीटर की दूरी पर स्थित है यहाँ पर, है ना। और यहीं से डोडी ताल के लिए ट्रैकिंग शुरू होती है। कहाँ होती है? ये डोडी ताल है यहाँ पर, यहाँ के लिए ही ट्रैकिंग शुरू होती है यहाँ से। इसके बाद पर्यटन स्थलों में यहाँ पर उत्तरकाशी के अंदर हर्षिल है, यहाँ पर दीजिए आप हर्षिल, है ना, ये धराली के पास, मुखवा के पास, है ना, इधर साइड। तो ये यहाँ पर क्या है, हर्षिल है। अब हर्षिल का के लिए प्रसिद्ध है, ये तो फेमस है भाई हर्षिल। हर्षिल में एक तो सेब बहुत अच्छे होते हैं, बहुत प्यारे सेब होते हैं यहाँ पर, है ना। दूसरा यहाँ पर जो है एक गांव है जिसका नाम है बगोरी, जो स्वच्छता की रैंकिंग में प्रथम स्थान भी पा चुका है, है ना। तो पर्यटन की दृष्टि से यहाँ पर बहुत ही महत्वपूर्ण जो स्थल है हर्षिल है। यहाँ का जो जलवायु है बहुत ही कैसी है, ठंडी है। आपको जब यहाँ पर जाएंगे तो स्वर्ग से महसूस होगा, सिर्फ कुछ दिनों के लिए, हमेशा के लिए नहीं। आप हमेशा जाएंगे यहाँ पे तब नहीं होगा स्वर्ग महसूस। आप जाना भी मत वहाँ पे, गंदा मत करना वहाँ जाना, एक दिन के लिए जाना फिर वापस आ जाना। ऐसा नहीं कि आप वहाँ पर जो है मज़े कर रहे हैं, खूब दारू पी रहे हैं और फेंक रहे हैं बिल्कुल रैपर इधर उधर, है ना। ये नहीं करना आपको, इसको बढ़िया बना के रखना है। जाना ज़रूर हर्षिल, ओके। फिर एक इससे पहले आता है एक पर्यटन स्थलों में गंगनानी, है ना। तो भाई ये उत्तरकाशी है, उत्तरकाशी से आगे और गंगोत्री से पहले यहाँ पर एक जगह है, क्या है, गंगनानी, मतलब एनएच के पास ही है, इस एनएच के पास है, है ना। तो गंगनानी में क्या है, गंधक युक्त, यानी गंधक किसे बोलते हैं, सल्फर को। तो सल्फर युक्त पानी यहाँ पे गर्म है, उसमें लोग नहाते हैं और नहाने से लोग स्फूर्ति पैदा महसूस करते हैं। अब आप बताइए कि जो आ, सल्फर युक्त पानी होता है काय के लिए इम्पोर्टेंट होता है, वो किस चीज़ के लिए महत्वपूर्ण है बताओ।
जो सल्फ़र युक्त पानी है वो इम्पोर्टेंट है। आपकी जो स्किन है, स्किन में जो विकार पैदा होते हैं, रोग होते हैं, जैसा जैसे हम चमड़ा कह देते हैं, चम चर्म रोग जिसे बोलते हैं, तो या अन्य जो रोग होते हैं स्किन के, वो ज़्यादातर इस पानी से ठीक हो जाते हैं। इसी तरह का पानी देहरादून में भी है, है ना। तो होप सो ये आपको समझ में आ रहा होगा और आप कमेंट बॉक्स में लिखिएगा बात को जो आपको समझ नहीं आ रहा है या जो आपके पास एक्स्ट्रा नॉलेज है इस बारे में, है ना। इसके अलावा यहाँ पर हमारे पास आ, एक है नचिकेता ताल, है ना, चौरंगी खाल है यहाँ पर। चौरंगी खाल से आपको पैदल जाना पड़ेगा यहाँ पर से चार पाँच किलोमीटर और फिर आपको मिलेगा नचिकेता ताल। यहाँ पर नचिकेता मंदिर भी है, है ना। और स्पेशली आकर्षण का जो केंद्र है पर्यटन स्थलों में वो नचिकेता ताल ही है। यहाँ पर बहुत अच्छी मछलियाँ मिलेगी आपको, बड़ी बड़ी मछलियाँ मिलेगी, बहुत सारी मछलियाँ मिलेगी। वन विभाग का यहाँ पे प्रोजेक्ट है, वन विभाग की वो मछलियाँ हैं, है ना। आप जाके मछलियों को पकड़ना मत वहाँ पर, ओके। तो इसके अलावा हर की दून है। अब हर की दून, हर की दून यहाँ पर है। हर की दून पर्यटन स्थल है भाई ये हर की दून। पर्यटन स्थल के साथ साथ ये एक बुग्याल वाला क्षेत्र भी है, है ना, जहाँ पर क्या है, मखमली घास पैदा होती है, हैं। इसके अलावा गर्तांगली, अब गर्तांगली तो भाई यहीं है, कहाँ, हरसिल के आसपास भैरव घाटी में। तो गर्तांगली जो है मतलब गंगोत्री में नहीं है, गंगोत्री से कुछ पहले है, दस किलोमीटर लगभग पहले। तो गर्तांगली में क्या है, एक पुल है, आकर्षण का केंद्र, पर्यटन स्थल है वो, और लकड़ी का पुल है। उस लकड़ी के पुल से क्या होता था पहले, व्यापार होता था भारत और तिब्बत के बीच में, या यूँ कहें कि उत्तरकाशी और तिब्बत के बीच में स्पेशली, क्योंकि मैंने आपको बताया कि उत्तरकाशी बाड़ाहाट का पुराना नाम बाड़ाहाट था, और बाड़ाहाट का मतलब है कि यहाँ पर बाज़ार लगता था, और उस बाज़ार का जो है आना जाना कहाँ होता था, गर्तांगली से होता था, यहीं से घोड़े खच्चर आते थे नीचे, है ना। अब बात करते हैं प्रमुख बुग्यालों की। तो पहली बात, बुग्याल है क्या? बुग्याल है छोटी छोटी घास। ये 3500 मीटर से 6000 मीटर की ऊंचाई पर ये मखमली जो घास होती है वो उगती है, और उसी को हम बुग्याल कहते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं हरकी दून। हरकी दून क्या है? बुग्याल है, है ना। दूसरा है दयारा। दयारा यहाँ पर, ये दयारा है, दयारा बहुत ही फेमस है। यहाँ पर मक्खन वाला मेला भी लगता है, है ना। और इम्पोर्टेंट बात ये है कि ये बुग्याल है, बहुत बड़ा बुग्याल है, और यहाँ पर मखमली घास होती है, क्योंकि मखमली घास को तो बुग्याल कहते हैं, है ना। इसके अलावा देवदामनी है, देवदामनी यमुनोत्री के समीप है, देवदामनी ये भी बुग्याल है।
है ना। देवदामनी के अलावा पंवाली कांठा है, ये भी इधर ही है, पंवाली कांठा, ये भी क्या है, ये मैप में भरेंगे आप इन सबको, जब मैप में भरेंगे ना तब आपको समझ में आएगा, जब तक आप मैप में नहीं भरेंगे तब तक आपको याद भी नहीं होगा ये चीज़। तो पंवाली कांठा क्या है, बुग्याल है, कहाँ है, यमुनोत्री के आसपास है, है ना। देवदामनी क्या है, ये भी यमुनोत्री के आसपास है। केदार खर्क है, केदार खर्क है गंगोत्री के आसपास है, तो केदार खर्क यहाँ पर मैं लिख देता हूँ केदार खर्क, ठीक है, ये भी क्या है, बुग्याल है। केदार खर्क के बाद तपोवन है, अब तपोवन का है गोमुख के निकट, इसे तपोवन क्षेत्र कहते हैं। यहाँ पर भी क्या है, बुग्याल है, ये बुग्याल वाला क्षेत्र है। प्रमुख दरों की अगर बात करें तो दरों में, दरा में यहाँ पर थांगला है, इसकी ऊंचाई जो है छः हज़ार उनसठ मीटर है, बहुत ही ऊंची, उत्तराखंड की सबसे ऊंची दर्रा है ये, है ना। अगर नहीं है तो मुझे करेक्ट कीजिएगा, आप लिखिएगा कमेंट बॉक्स में। थांगला छः हज़ार उनसठ मीटर, सॉरी उनसठ नहीं, सेवेंटी नाइन, उनासी मीटर मीटर ऊंची है ये, और उत्तरकाशी और तिब्बत को जोड़ती है। तो थांगला दर्रा कहाँ है, पहला क्वेश्चन तो ये है, और किसको जोड़ती है, उत्तरकाशी और तिब्बत को जोड़ती है। थांगला के बाद दूसरी जो दर्रा है वो है हमारे पास नेलंग साग चोकला, सांग चोकला, ये भी उत्तरकाशी और तिब्बत को जोड़ती है, नेलंग सांग चोकला। सांग चोकला के बाद हमारे पास है श्रीकंठ। अब जो श्रीकंठ है ये हिमाचल प्रदेश को जोड़ती है, यहाँ पर है श्रीकंठ, क्योंकि हिमाचल प्रदेश इधर है ना, ये हिमाचल है, इधर ये तिब्बत लग गया है, और ये देहरादून लग गया। इधर से नीचे की अगर हम बात करें, इसको मैं उठा देता हूँ, यहाँ से बात करें तो ये रुद्रप्रयाग लग गया, इधर से चमोली लग गया, इधर से टिहरी लग गया, और इधर से देहरादून लग गया, है ना। तो इस तरह से ये उत्तरकाशी चारों तरफ से भौगोलिक दृष्टि से घिरा हुआ है। अब <clears throat> मुलिंगला एक और दरा है यहाँ पे, मुलिंगला, मुलिंगला, ला, थांगला, सांगचोकला, मुलिंगला, ये सब किसको जोड़ रही है? युग उत्तरकाशी और तिब्बत को जोड़ रही है। इसके अलावा हमारे पास कालिंदी है। अब कालिंदी जोड़ती है यहाँ पर, कालिंदी ये उत्तरकाशी और चमोली को जोड़ती है। कौन? कालिंदी। इसके अलावा एक रुद्रप्रयाग को जो ऑडिन कॉल, ये रौद्रा, रौद्र घाटी है यहाँ पर, है ना, टिहरी और रुद्रप्रयाग के बीच में। तो यहाँ से ये ऑडिन कॉल जोड़ती है आपके पास रुद्रप्रयाग और इसको उत्तरकाशी को, है ना। इसके अलावा है भड़ासू दर्रा, ये जो क्षेत्र है यहाँ पर ये है भड़ासू दर्रा, जो कि हिमाचल प्रदेश और उत्तरकाशी को जोड़ती है। तो इस तरह आप मैप में भरेंगे ना तो आपको मज़ा आएगा, मैप में भरेंगे मज़ा आएगा, आपको याद होगी कौन सी चीज़ कहाँ पे है, आपको एन एच याद होंगे, है ना, बहुत मज़ा आएगा आपको ऐसे में पढ़ने में। जब आप ऐसा पढ़ेंगे ना तो बहुत मज़ा आएगा। प्रमुख नदियों की बात करें अगर हम, प्रमुख नदियों में यमुना, जो कि यमुनोत्री हिमनद से निकलती है, ठीक है ना, यमुनोत्री हिमनद से आ, यहाँ पर एक कांठा, तो यहाँ पर कांठा एक जगह है, जैसे पवाली कांठा है वैसे कांठा है यहाँ पर भी, तो कांठा नामक पर्वत से ही निकलती है यमुनोत्री हिम हिम ग्लेशियर हिमनद से। और ये आती है भाई आपके पास, मैं इस नदी को बना रहा हूँ इस तरह, ये एन एच फाइव जीरो सेवन के आसपास आती है और यहाँ पर ये विकास नगर में, विकास नगर का देहरादून में, तो विकास नगर के आसपास, विकास नगर में मतलब विकास नगर में ये मिल जाती है कालसी नामक स्थान पर, ये मिल जाती है टोंस से यहाँ पर। और टोंस आ रही है आपके पास, चलो टोंस की बात करते हैं। तो टोंस नदी आ रही है आपके पास रुपिन और सुपिन दो ग्लेशियर से। तो सबसे पहले अगर हम रुपिन की बात करें तो मान लीजिए रुपिन है, रुपिन थोड़ा हिमाचल प्रदेश में है, थोड़ा बाहर चले गए यहाँ से, और सुपिन दो ग्लेशियर है, रुपिन और सुपिन से ये आपके पास ये नदी निकलती है और रुपिन और सुपिन मिलकर ये बनाते हैं टोंस। और टोंस में यहाँ पर एक त्यूनी जाम, त्यूनी स्थान है, तो त्यूनी के आसपास जो है मैप में त्यूनी के आसपास पावर नदी निकलती है। ये त्यूनी है यहाँ पे, यहाँ पर नहीं, यहाँ पर त्यूनी, और त्यूनी के आसपास यहाँ पर आती है पावर नदी, ठीक है। त्यूनी में ये पावर नदी इसमें मिलती है और कुल मिला के ये टोंस नदी बन जाती है। टोंस नदी जो है यहाँ पर विकास नगर में कालसी नामक स्थान पर जो है कैसे मिल जाती है, यमुना से मिल जाती है। या यूँ कहें कि यमुना टोंस नदी का संगम जो है कहाँ पर होता है, कालसी नामक स्थान विकास नगर में देहरादून में होता है, है ना। तो ये नदी हो गई। गंगोत्री में से आपके पास जो नदी निकलती है गौमुख से, कौन सी नदी निकलती है, गंगा। तो गंगा को मैं डॉट डॉट से दिखा रहा हूँ।
बल्कि इससे दिखा रहा हूँ। तो ये एन एच थर्टी फोर के आसपास घूमती हुई, रासू बैंड से आती हुई, है ना, इस तरह ये जाएगी कहाँ पर, देवप्रयाग में। देवप्रयाग कहाँ है, टिहरी में, है ना। देवप्रयाग में एक नदी और आएगी, वो है अलकनंदा नदी, अलकनंदा जो कि चमोली से आएगी। तो अलकनंदा नदी का संगम होगा यहाँ पे। इससे पहले टिहरी में गणेश प्रयाग में, जो कि अब डूब गया है, जो जहाँ पर पुरानी टिहरी थी वहाँ पर एक और नदी मिलती है इसमें, भिलंगना, ठीक है। तो भिलंगना नदी इसमें आती है, मिल जाती है, फिर अलकनंदा मिलती है। तो अलकनंदा के बाद ये गंगा हो जाती है, है ना। उससे पहले ये क्या नदी कहलाती है, भागीरथी, है ना। उससे पहले ये क्या कहलाती है, भागीरथी नदी कहलाती है। और कहाँ पर गंगा हो जाती है, देवप्रयाग में। इसको सास बहू संगम भी कहते हैं। सास कौन है, ये भागीरथी। बहू कौन है, अलकनंदा। बहू क्या होती है, तेज तरार होती है ना, है? सास थोड़ा बूढ़ी होती है। तो इसमें कम पानी है, इसमें ज़्यादा पानी है। अलकनंदा में बहुत ज़्यादा प्रभाव वाली नदी है ये, है ना, बहुत ज़्यादा पानी है इसमें। आती कहाँ से है, चमोली से, है ना। और ये हमारी भागीरथी कहाँ से निकल रही है, उत्तरकाशी की। अच्छी बात यह कि मैं भी यहीं का हूँ, ज़्यादा पता है मुझे यहाँ के बारे में, है ना। और देवप्रयाग में ये मिल गई। देवप्रयाग में मिलने के बाद आगे कहाँ जाएगी ये तो तब अगले डिस्ट्रिक्ट में बात करेंगे। अब ये फिलहाल हम तो उत्तरकाशी के बारे में बात करें। एक नदी हो गई भागीरथी। तो भागीरथी में जो है ना, ये भैरव घाटी के आसपास, भैरव घाटी कहाँ है, जहाँ ये गरतांग गली है, यहाँ के आसपास। और नदियाँ भी इसमें आती है यहाँ से, इनसे। तो जैसे जाड़ गंगा हो गई, है ना, और ऋषि गंगा हो गई, ये सारी गंगाएँ इसमें मिलती है, है ना। और इन गंगाओं को मिलाकर ये भागीरथी बनी हुई होती है, इसका जल स्तर बढ़ता रहता है। और देवप्रयाग में जाके एक और नदी मिल जाती है, कौन सी, अलकनंदा। हालांकि भिलंगना नदी, जहाँ गंगा और भिलंगना नदी के संगम पर क्या बना हुआ है, टिहरी डैम बना हुआ है, है ना। तो यहाँ पर तो टिहरी डैम है, जहाँ पर भिलंगना और किसका संगम होता है, भागीरथी का। हालांकि ये शहर अब डूब चुका है, तो इसके बारे में ज़्यादा बात क्या करनी, इसके बाद में बात करेंगे टिहरी के अंदर, क्योंकि जब हम टिहरी पढ़ेंगे तब जाके इसका डिटेल वर्णन करेंगे। अब कौन कौन सी इधर कौन कौन सी मिलती है इसमें, मिलन गंगा, जाड़ गंगा, जहानवी, ये नदियाँ भी मिलती है इसमें, केदार गंगा, है ना, ये सब इसी में मिलती है। उसके बाद जो है ये भागीरथी। अब अगर इसकी लंबाई की बात करें भागीरथी की, तो भाई 205 किलोमीटर ये यहाँ तक है, देवप्रयाग तक, है ना। और छियानवे किलोमीटर यहाँ से अगर हम आगे जाएँ हरिद्वार तक, छियानवे किलोमीटर और है। तो छियानवे यानी 301 किलोमीटर की सीमा बनाती है कौन, गंगा नदी। अगर हम इसको यहाँ से नापें, यहाँ से गौमुख से और हरिद्वार तक, तो 301 किलोमीटर की सीमा बनाती है, बहुत बड़ी सीमा है। हालांकि जो सर्वाधिक सीमा बनाने वाली नदी है वो दो सौ बावन किलोमीटर की सीमा बनाती है। कौन? काली न, काली नदी जो नेपाल से निकलती है। परंतु सबसे बड़ी, उससे बड़ी ज़्यादा जो लंबी है वो कौन है? भागीरथी है। परंतु टेक्निकल पॉइंट से ये अलग कैसे हो गई? क्योंकि ये भागीरथी पहले कहलाती है देवप्रयाग तक और उसके बाद ये हो गई गंगा। तो अलग अलग पॉइंट ऑफ व्यू से ये थोड़ा क्वेश्चन जो है वो चेंज हो जाता है कि निम्नलिखित में से लंबाई में कौन सी नदी सबसे ज़्यादा है उत्तराखंड के अंदर। तो अब एक भागीरथी पूछ देगा, दूसरी गंगा पूछ देगा, तीसरी अलकनंदा पूछ देगा, चौथी काली पूछ देगा, है ना। तो काली नदी आएगा। अब भागीरथी को नापेंगे हम, तो भागीरथी तो हम यहाँ तक नापेंगे केवल, कहाँ तक? केवल और केवल देवप्रयाग तक, है ना। इससे आगे हम क्या नापेंगे? इसे गंगा नापेंगे, है ना। तो ये तो हो गया हमारे पास क्या क्या हो गया भाई, नदी की नॉलेज, है ना। ये प्रमुख नदियां हैं। नदी पानी बहुत है भाई उत्तरकाशी के अंदर, इधर बहुत पानी पानी है, तभी तो उधर सेब का खेती होती है। ठंडा है, पानी पानी है, पर्वतों से निकलता है पानी, पानी की कमी नहीं है इस जिले में, है ना। अब प्रमुख झील की बात करते हैं। प्रमुख झील में देखो, एक झील तो आपके पास नचिकेता ताल हो गई यहाँ, है ना। दूसरी झील है हमारे पास डोडी ताल। अब डोडी ताल हमने यहाँ पर बोला, ये अगर हम यहाँ पर उत्तरकाशी देखें यहाँ पर, तो यहाँ से भी यहाँ के लिए थोड़ा आगे उत्तरकाशी से आगे गंगोरी से यहाँ के लिए रास्ता जाता है, है ना, डोडी ताल के लिए। तो डोडी ताल एक षटकोण, षटकोण मतलब छः कोणों वाला एक ताल है, है ना। छः कोणों को नहीं कहा जाता है कि इसके छः के छः कोण अगर जिसने एक बार देख लिए तो वो क्या होता है भाई, उस पर भूत लग जाता है। भूत नहीं लगता, वो कहते हैं भाई, कहने में क्या है, भूत नहीं लगता है, लेकिन मतलब वो वहाँ पर जो है जिसमें बोलते हैं कि क्या बोलते हैं गढ़वाली में यार, कि वो जो है उसमें छल छिद्र लग जाता है यार, बस बात खत्म। तो छह कोण एक साथ नहीं देखे जाते इसके। काचकंडी बया ताल, ये भी उत्तरकाशी में है, काचकंडी बया ताल, है ना। उबलता हुआ जल का ताल है ये। कैसा ताल है? उबलता हुआ जल का ताल। इसके अलावा केदार ताल है, ये भी यहीं भर दीजिए, केदार ताल, ठीक है, केदार ताल। इसके अलावा लामा ताल, देवसाड़ी ताल, और कौन सा ताल भर दीजिए? लामा, देवसाड़ी, ये ताल भर दीजिए इधर। एक और ताल है, इंपॉर्टेंट ताल है जो रोही साड़ा ताल। क्या है? रोही साड़ा ताल है, ये इसके उत्तरकाशी में है ये सारे ताल। तो अगर आप इनको जो है मैप के अंदर भरेंगे तो आपको ज़्यादा समझ में आएंगे, है ना। कुंड की बात करें कुंड की बात करें तो भागीरथी नदी के तट पर यहाँ पर देवकुंड है, जो कि वीडियो के एग्जाम 2012 में पूछा गया था, देवकुंड कहाँ पर है। तो ये देवकुंड है आपके पास भागीरथी नदी, नदी के तट पर है ये, है ना, उत्तरकाशी में। इसके अलावा सूर्यकुंड है यमुनोत्री में, यहाँ पर गर्म कुंड है, सूर्यकुंड, ठीक है। और गंगनानी, देखो एक है गंगनानी, क्या बोला मैंने यहाँ पे, गंगनानी, एक है गंगानी, इधर गंगानी, यहाँ पर भी गंधक युक्त क्या है, पानी है। और बस एक सप्तऋषि कुंड है, एक और कुंड है यहाँ पर, सप्त ऋषि कुंड। कुंड हो गए। अब क्या बचा, ग्लेशियर। तो ग्लेशियर में पहले बात है भाई, यहाँ पर कांठा नामक स्थान पर जो बंदरपूंछ ग्लेशियर है, वहाँ से यमुनोत्री यमुना नदी निकलती है। फिर गंगोत्री ग्लेशियर है, है ना, जहाँ से गंगा नदी निकलती है, है ना। और गंगोत्री ग्लेशियर की जो लंबाई है वो तीस किलोमीटर लंबा है, उत्तराखंड का सबसे बड़ा ग्लेशियर है ये, इंपॉर्टेंट बात ये है। क्या है गंगोत्री, सबसे बड़ा ग्लेशियर है, तीस किलोमीटर क्षेत्रफल में फैला हुआ है, तीस किलोमीटर लंबाई में फैला हुआ है, मतलब ये, है ना। इसके अलावा डोरियानी है, डोरियानी ग्लेशियर है, ओके। प्रमुख मेले की बात करें, माघ मेला है जो चौदह जनवरी से लगता है उत्तरकाशी में। माघ मेला का इतिहास मैंने आपको बता ही दिया, माघ मेला बहुत पहले से लगता आ रहा है, यहाँ पर हमेशा ही व्यापारिक केंद्र रहा है तिब्बत और उत्तराखंड के बीच में जो व्यापार होता है। फिर एक खरसाली मेला लगता है, सत्ताईस अट्ठाईस जुलाई को लगता है। कंडक मेला लगता है, कंडक देवता के आराधना में सोलह अप्रैल को लगता है। इसके अलावा बिस्सू मेला लगता है, बहुत इंपॉर्टेंट है ये बिस्सू मेला, यानी इस क्षेत्र में बिस्सू मेला लगता है, है ना, यमुनोत्री क्षेत्र में, तो बिस्सू मेला हो गया। और प्रमुख राष्ट्रीय उद्यान की बात करें तो गंगोत्री राष्ट्रीय उद्यान, ये पूरा जो क्षेत्र है ना उत्तरकाशी से लेकर यहाँ से लेकर ये सारे क्या है, गंगोत्री राष्ट्रीय उद्यान है। इसकी जो स्थापना हुई थी वो एटीन उन्नीस सौ उन्नबे में हुई थी, ओके। इसका जो क्षेत्रफल है ना तेईस सौ नब्बे वर्ग किलोमीटर है। कितना क्षेत्रफल इसका, तेईस सौ नब्बे वर्ग किलोमीटर। इसके बाद गोविंद राष्ट्रीय उद्यान है, जिसकी स्थापना क्या है, गोविंद यहाँ पर राष्ट्रीय उद्यान है, जिसकी स्थापना उन्नीस सौ बयानवे में हुई थी, ठीक है। तो गोविंद राष्ट्रीय उद्यान ये हो गए यहाँ पर। अब वन्य अभ्यारण्य की बात करते हैं। गोविंद वन्य जीव विहार इसमें है, इसकी स्थापना उन्नीस सौ पचपन में हुई। गोविंद वन्य जीव विहार उन्नीस सौ पचपन में इसकी स्थापना हुई। इसका जो क्षेत्रफल है वो नौ सौ सत्तावन वर्ग किलोमीटर है। कितना है, नौ सौ सत्तावन वर्ग किलोमीटर।
ओके, तो ये हमारे पास गोविंद वन्यजीव विहार है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है भाई, ये बहुत पूछा जाता है। ये प्रमुख गुफाओं की बात करें अगर ज्योग्राफी के हिस्से पे, ज्योग्राफी के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो इसमें वशिष्ठ गुफा उत्तरकाशी में है, है ना। मातंग गुफा है जो कि मातली में पाई, मातली में है, उत्तरकाशी से थोड़ा पहले, यहाँ पर भरेंगे आप। श्रृंगी गुफा है कहाँ पर, जो मोरी के पास है, यहाँ पर श्रृंगी गुफा। श्रृंगी गुफा के बाद एक लास्ट गुफा है, वो है विश्वनाथ गुफा, जो शंकरास्तर की, शंकराचार्य की तपस्थली माना जाता है। ठीक है, तो ये ज्योग्राफी के हिसाब से मैंने आपको उत्तरकाशी की ज्योग्राफी बता दी पूरी। इसके अलावा जो पॉइंट छूट गए होंगे उन्हें भी हम आगे आने वाले टॉपिक्स में कवर करेंगे। जो हिस्ट्री होगी, जो पॉलिटिकल एजेंडा होगा उत्तरकाशी का, उसमें कवर करेंगे। Okay, thank you.